अस्सलाम इस चैनल में हम बात करते हैं कि हम कैसे अपनी अर्निंग्स इंक्रीज़ कर सकते हैं। तो आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि ब्लॉग स्टार्ट करने के लिए क्या क्या चीज़ें इंपॉर्टेंट होती हैं और ब्लॉग कैसे स्टार्ट किया जा सकता है और ब्लॉग राइटिंग से बहुत लोग लाखों डॉलर्स कमा रहे हैं and you can be one of them as well. तो मैं आपका ज़्यादा टाइम नहीं लेता, मैं स्टार्ट करता हूँ और मैं आपको ए टू जेड एवरीथिंग बताऊँगा जो आपको ब्लॉग राइटिंग में चाहिए और इवन एआई टेक्नोलॉजी का यूज़ कहाँ तक कर सकते हैं और कहाँ तक नहीं करना चाहिए वो भी बताऊंगा। तो आइए शुरू करते हैं। तो आइए शुरू करते हैं।
आज की इस वीडियो में मैं ये बात करूंगा कि आप अभी देख सकते हैं अपनी स्क्रीन पे chatgpt की विंडो ओपन है और इसके अंदर इसके अंदर आपको बेसिकली एक प्लगइन, एक क्रोम एक्सटेंशन है जिसका नाम है ए आई पी आर एम। वो बेसिकली अपने इसमें एक्सटेंशन इंस्टॉल करेंगे आप क्रोम में और उसको एक्टिवेट करेंगे। उसके बाद आपके chatgpt पे ये ऑप्शन शो हो रहे होंगे, ठीक है। उसके बाद ये कि आपको एक कीवर्ड उठा के यहाँ पे डालना है। तो बेसिकली इस वक्त मैं कीवर्ड स्ट्रेटजी के हवाले से आपको बता रहा हूँ। तो आपने वो, वो अपना जो वर्ड है, जैसे मेरे, मेरा वो कीवर्ड है are students loan forgiven, तो आपको वो डालना है या अपना जो भी आपका कीवर्ड है वो डालेंगे तो आपको एक कीवर्ड स्ट्रेटजी दे देता है बेसिकली कि उस कीवर्ड पे कौन-कौन से रैंक हो जाएंगे और उसमें सर्च इंटेंट भी बता रहा है ये, ठीक है। उसमें आपको ये काफ़ी चीज़ें बता रहा है। तो इस तरह करके आपको ये सब चीज़ें आपके फ़ायदे की होंगी। तो विल कंटिन्यू, लेट्स सी के ये जब कंप्लीट हो जाए तो मैं आपको मज़ीद इस पर बताता हूँ कि हम फिर क्या करेंगे, इसके बाद क्या स्टेप होगा। आप ऐसा कर सकते हैं कि वीडियो को यहाँ पे फास्ट फास्ट प्ले कर सकते हैं, तो उससे ज़रा आपको बोरियत नहीं होगी। बेसिकली जो आपका ब्लॉग स्टार्ट होता है ना, वो कीवर्ड्स रिसर्च से होता है। आपकी कोई नीश आपने जो स्पेसिफाई किया है उसके अंदर से आपके स्पेसिफाइड कीवर्ड्स होंगे और वो कीवर्ड्स बेसिकली काफ़ी सारे टूल्स हैं, काफ़ी सारे टूल्स हैं जो पेड हैं। तो मैंने आपको वो तरीका बताया जो आप पेड अगर ना परचेज़ कर सकें कीवर्ड टूल्स, तो उसके लिए भी वो फिर भी इफ़ेक्टिव तरीका है।
तो उस हवाले से अच्छा ये कंप्लीट हो गई है हमारी। अच्छा अब हम ये करेंगे कि बेसिकली इसने हमें काफ़ी सारे कीवर्ड्स दे दिए थे। हमने एक कीवर्ड इसमें से ये वाला सेलेक्ट करके अब हम इसको न्यू चैट विंडो में ओपन करके मैं इसको एक कमांड दे रहा हूँ कि I want to write a blog on जो टॉपिक है उसको मैंने कोटेशन मार्क्स में लिखा और मैंने इसको कहा कि डू यू अंडरस्टैंड. तो ये बेसिकली लिखने का मकसद ये है कि बेसिकली आप एआई टूल जो है उसको आप इंस्ट्रक्शन दे रहे हो कि क्या मैं जो बता रहा हूँ आपको समझ में आ रहा है। तो ये इंस्ट्रक्शन ज़रूरी हैं। उसकी रीज़न ये है कि अगर आप ये नहीं लिखते तो उसको लगता है कि आपने ब्लॉग लिखने के लिए कह दिया और वो ब्लॉग लिखने लग जाता, जो कि अभी इस स्टेज पे हम नहीं चाहते। वीडियो को एंड तक देखना ना भूलिएगा। उसकी रीज़न ये है कि मैंने आपको एक चीज़ बतानी है इसके अंदर, ठीक है, जो अगर आप मिस करेंगे तो आपको इस सारे वीडियो का जो एक्सट्रैक्ट है, जो फ़ायदा होना था वो नहीं होगा। So watch till the end and I will tell you कि आपको बेसिकली क्या चीज़ ऐसी है जो इन सब में मिसिंग है, जो आपको करनी है और उसके बाद आप अपने ब्लॉग्स को रैंक करवा सकेंगे। एक्चुअली बहुत ज़्यादा टाइम ले रहे हैं तो मे बी कोई एरर आ जाए या एरर आ गया है, तो इट डजेंट मैटर। बेसिकली अभी chatgpt जो है वो फ्री टूल है, इसको बहुत सारे लोग यूज़ कर रहे होते हैं, तो that might happen with any you know online platform. तो हम इसको रीडू करते हैं, हम दोबारा से इसको यही टाइप करके दोबारा से इसको फ्रेज को देते हैं।
कोई भी ऐसे पार्ट में जहाँ पे आपको लगे कि वीडियो रुक रही है या जो भी है, आप ऐसा करें यहाँ से आप उसको फास्ट प्ले कर लें ताकि आपका टाइम बचे, आपका टाइम ज़ाया ना हो। बेसिकली ये प्रॉम्प्ट इंजीनियरिंग टूल है, ए ए आई का बड़ा पॉपुलर टूल अब बन गया है chatgpt. तो इस टूल से बेसिकली आपको एक ओवरव्यू, एक आउटलाइन, एक कीवर्ड रिसर्च, ये बहुत सारे टूल्स इन इट सेल्फ है, ठीक है। तो आ, ये कंप्लीट हो गया। उसने कहा कि यस I understand, ठीक है, उसने हमारे टॉपिक को अंडरस्टैंड कर लिया। तो अब हम उसको एक और इंस्ट्रक्शन देंगे कि हम अपने ब्रांड के मुतल्लिक बताएंगे, बिकॉज हमारी नीश कुछ डिफरेंट हो सकती है और उसके लिए वो कीवर्ड किसी और तरह से लिखा जाना चाहिए। उस कीवर्ड में जो आ, हमारा कंटेंट है वो किसी और तरह से लिखा जाना चाहिए, इसलिए हम उसे अपने ब्रांड के मुतल्लिक बताएंगे कि हमारी नीश किस पे बेस करती है और हम क्या करते हैं और क्या नहीं करते। इसको जस्ट लाइक छोटे से चंद अल्फाज में इसको बताना है और उसके बाद आपने यही एक टर्म लिखनी है, डू यू अंडरस्टैंड।
ये देखें, मैंने अपनी ब्रांड की इंफॉर्मेशन दे दी। बेसिकली मेरा जो ब्लॉग पोस्ट है उसके अंदर वो प्री डोमिनेंटली सिर्फ वो एक्स्ट्रा इनकम के हवाले से, पैसिव इनकम सोर्सेज के हवाले से बात करता है। तो मैंने उसको डिफाइन कर दिया और उसको पूछ लिया कि do you understand that. ठीक है, अब मैं नेक्स्ट मेरा ये स्टेप है कि मैंने गूगल पे सर्च इंटेंट खुद से भी चेक करना है और उस सर्च इंटेंट को चेक करने से एक ओवरव्यू होता है। बेसिकली कोई भी ब्लॉग पोस्ट आपने लिखनी है तो you need to be an expert in that. ठीक है, सिर्फ chatgpt पे रिलाई नहीं करना आपने। You have to be an expert means कि आपको उस टॉपिक का नॉलेज ज़रूर हो। ठीक है, क्योंकि chatgpt ने आपको कंटेंट तो लिख देना है, लेकिन उसको आपने यूज़र फ्रेंडली बनाना है। This is that point which I want you to understand quite clearly कि अगर आप कंटेंट को वो शक्ल नहीं दे रहे, इसी रॉ फॉर्म में गूगल को प्रेजेंट कर देंगे और इसी रॉ फॉर्म को एक इस तरह से समझेंगे जैसे ये हर्फ आखिर है और उसके बाद इसी को रैंक होना चाहिए, तो ये शायद फॉर द टाइमिंग हो भी जाए, लेकिन in the long run it will cost you a lot. मतलब वो बेसिकली आपको, क्योंकि गूगल एआई कंटेंट पसंद नहीं करता, गूगल एआई कंटेंट नहीं पसंद करता, वो चाहता है कि जो रियल लोग हैं, जो लिखने वाले हैं, जो ब्लॉग एक्चुअली लिखते हैं, जो अपना टाइम स्पेंड करते हैं, उन एक्चुअल बंदों को ही वो फ़ायदा पहुंचाए। तो you need to understand that thing. और कोई भी कंटेंट बनता है तो वो एआई के पढ़ने के लिए नहीं बनता, इंसान के पढ़ने के लिए बनता है। तो उसको, उसका जो एक्सट्रैक्ट है ना, जो आपने बनाया है, जो भी लिखा है, it should interact with the end user. So this is the prime motive. ये बहुत इंपॉर्टेंट बात है अगर आप अंडरस्टैंड करें, क्योंकि इस टूल को आपने एज अ असिस्टेंट लेना है। अब हम ये गूगल सर्च का वो चेक कर रहे हैं और उसके अंदर जो जो क्यूरीज थी, जो हमें पता लगा पब्लिक के क्वेश्चंस थे, हम उन सबको यहाँ पे एक दफ़ा मेंशन कर देंगे। हम कहेंगे प्लीज़, हम इसको एक कमांड देते हैं कि try to answer all the questions Try to include all the answers of these questions, ठीक है, ऑफ द फॉलोइंग क्वेश्चंस। और इसके बाद हम लिखेंगे डू यू अंडरस्टैंड। तो अगर हम ये नहीं लिखते तो उसने हमें सिर्फ उसी का आंसर दे देना था which we don't want for now, ठीक है। आई होप आपके लिए ये आसान हो सब कुछ समझना, क्योंकि, अ, बहुत कॉम्प्लिकेटेड है। अगर, अगर हम सिर्फ ब्लॉगिंग को डिस्कस करें ना तो उसके अंदर सबसे पहला आपका कीवर्ड है। Keyword, once you have research the keyword, the right keywords for your niche, उसके बाद आता है उसके ऊपर कंटेंट लिखना, और वो भी क्वालिटी कंटेंट लिखना। अच्छा, क्वालिटी कंटेंट में एसईओ ऑप्टिमाइज लफ्ज़ आपने सुना होगा। एसईओ ऑप्टिमाइज लफ्ज़ का मतलब सिर्फ इतना है कि उसके अंदर जो आपका ऑन पेज एसईओ होगा ना, उसके अंदर ये होगा कि आपका जो टाइटल हो वो इतना अट्रैक्टिव हो कि उस यूज़र को अपील करे और वो उसे पढ़े। उसके अंदर आप पावर वर्ड्स का यूज़ करेंगे, ठीक है। उसके बाद क्या है, उसके बाद सेकंड चीज़ है जो आपके कंटेंट के अंदर टेबल ऑफ कंटेंट्स अगर आपने डाला है तो वो भी अच्छा है। उसके बाद उसके एच वन टैग्स हैं, उसकी मेटा डिस्क्रिप्शन है। तो ये वो सारी चीज़ें हैं जिनका जो बेहतरीन तरीके से आपने अगर सॉर्ट कर ली हैं तो आपका कंटेंट ऑप्टिमाइज होगा। उसके बाद आपका ऑल्ट टेक्स्ट वाले इमेजेस हैं जो आप इमेज के अंदर टैग्स लगाते हैं। तो there is a lot to a blogging, ठीक है। It it's something which you all can do. तो आपको सिर्फ एक चीज़ अपने जहन में रखनी है, the moment you start you will not start earning, ठीक है। आपको थोड़ा टाइम लगेगा फॉर, uh, समवन, मतलब हर किसी का नीश स्पेसिफिक है ना। अगर नीश रिक्वायर करता है कि आपको लॉन्गर कंटेंट लिखना है तो आपको लॉन्गर कंटेंट लिखना है। अगर, uh, सर्च इंटेंट में वीडियो शो होती हैं तो you should actually include those video, uh, your own videos in your blogs to make it rank. तो ये हर बंदे के लिए डिफरेंट होगा, मगर ये इतना अब चैलेंजिंग एज सच नहीं है क्योंकि आपके पास एआई टूल है, ठीक है। नाउ आई एम राइटिंग के वो हमें आउटलाइन प्रोवाइड कर दे हमारे ब्रांड के रेलेवेंट, और हमने उसका पहले ही बता दिया था कि ब्लॉग किसके ऊपर बेस कर रहा है, ठीक है। तो हमें हमारे ब्रांड के रेलेवेंट जो है हमें वो ये प्रोवाइड कर दे, हमने उसको अब ये रिक्वेस्ट किया है, ठीक है। अब वो हमें सारी आउटलाइन बना के दे रहा है। सो, uh, लेट, लेट इट कंप्लीट, और उसके बाद मैं आपको मज़ीद बताता हूँ कि अब हमारा उसके बाद क्या नेक्स्ट स्टेप होने वाला है।
देखिए आपको सेक्शंस बाय सेक्शंस वो उसने डिवाइड कर दिया आपका सारा कंटेंट, ठीक है। आपको एक एक बड़ा ही ज़बरदस्त किस्म का उसने आपको लेआउट प्रोवाइड कर दिया। उसके बाद ब्लॉगिंग मतलब ब्लॉग लिखना जो है वो आपके लिए इजी हो गया। आपको पता लग गया कि आपको क्या-क्या उसमें डालना है, क्या-क्या फील्ड्स हैं जिसके ऊपर आपको रिसर्च करके अपना मटेरियल डालना है। और एक भी एक चीज़ याद रखिएगा कि ये वो चीज़ है जो अगर आप पैशनेट हो और आप रेगुलर बेसिस पे लिखने वाले हो ना, तो आपको फ़ायदा देगी। ये एक ऐसा एसेट है जो आप बनाने लगे हो, ठीक है। दो फील्ड्स हैं जिसके अंदर आपका अगर नीश है तो you should be an expert to write on. एक तो फाइनेंस है, दूसरा है हेल्थ केयर।
अच्छा, दूसरा है हेल्थ केयर। और हेल्थ केयर ये जो नीशेज़ हैं इसके अंदर आपका एक्सपर्ट होना बड़ा इम्पोर्टेंट है, क्योंकि गूगल इन दोनों नीशेज़ नीश के ऊपर सिर्फ एक्सपर्ट बंदे की ओपिनियन को मतलब ज़्यादा अहमियत देता है, वही रैंक होती हैं, ठीक है। इनके अलावा बाकी जो भी आपकी नीश है आ, वो उसमें आप बिल्कुल रैंक कर सकते हैं। तो <clears throat> बेसिक तरीका जो है उसका वो यही है कि आपने एक कीवर्ड रिसर्च किया, अपनी एक नीश फाइनलाइज की और उस निश के ऊपर जो कीवर्ड्स आपके रैंक होने चाहिए उसकी एक कीवर्ड स्ट्रेटजी बना ली। उसके बाद वन बाय वन करते करते आपने उनके ऊपर आर्टिकल्स लिखना शुरू कर दिया। अच्छा, गेटिंग बैक टू दिस, जो भी हम कर रहे थे उसमें अब ये है कि मैं सेक्शन बाय सेक्शन जो है उनको आ, अपने आर्टिकल्स के जो है आ, लिख रहा हूँ कि बेसिकली उनको आर्टिकल्स को राइट करने का इनको इसको कह रहा हूँ chatgpt को, ठीक है। और ये सेक्शन बाय सेक्शन कर रहा हूँ मैं। तो अभी मैंने जैसे इंट्रोडक्शन के लिए कहा था कि राइट दिस सेक्शन और साथ इंट्रोडक्शन, और उसके बाद मैंने उसको इंस्ट्रक्शंस दे दी कि ये जो चीज़ आपने मुझे आउटलाइन प्रोवाइड की थी इसके ऊपर आप सब चीज़ें लिख दो। तो अब ये इंट्रोडक्शन पे लिख रहा है इस वक्त, ठीक है। तो आपको जिस जगह लगे ना कि वीडियो ज़रा ज़्यादा रिपीटेटिव हो रहा है या स्लो हो रहा है तो वहाँ पे आप फास्ट कर लीजिएगा वीडियो को, ठीक है। और लेकिन स्किप ना कीजिएगा क्योंकि स्किप करने में कोई ना कोई इन्फॉर्मेशन आपकी मिस हो जाएगी।
इसी तरह से मैंने दूसरा सेक्शन पकड़ा उसके बाद वाला और मैं उसको वही इंस्ट्रक्शन सेम इंस्ट्रक्शन दूंगा कि राइट राइट दिस सेक्शन और उसके बाद कोटेशन मार्क्स में जो चीज़ मैंने वहाँ से आउटलाइन में उठाई है वहाँ से वो चीज़, ठीक है। अच्छा, वन गो में भी इस चीज़ को किया जा सकता है, वन गो में भी आप ये कर सकते हैं। इसके अंदर ये जो आपको लगे जो क्रोम का एक्सटेंशन मैंने बताया इसके अंदर भी आपको ये हेल्प हो सकती है, लेकिन ये कि वो बाज़ औक़ात वर्क नहीं करता। तो this is the right method to go with. ये हर वक्त वर्क वर्क करेगा, तो फ़ायदा उठाएं इस चीज़ से। chatgpt जब तक फ्री है, I think it's the best tool, best AI tool. तो हर कोई इससे फ़ायदा उठा रहा है, कंटेंट क्रिएटर्स इससे फ़ायदा उठा रहे हैं, तो you should also. और इससे एक लाइक I said before कि इससे आप यही समझें कि आपने एक ओपिनियन ले लिया है इसकी, ठीक है, और you have to write for the end user. जो भी इसको आखिर में इस्तेमाल करने वाला है उसके उसके पॉइंट ऑफ व्यू से आपने इसको मॉडिफाई करना है अपने हिसाब से, अपने वर्ड्स में, और इसको उसके मुताबिक करना है ताकि जो भी एंड यूज़र है इस इस इंफॉर्मेशन का, उसको आपका कंटेंट पसंद आए, ठीक है। आपका कंटेंट ऐसा होना चाहिए जैसे उसे कम्युनिकेट कर रहा है, जैसे कोई आपस में बात कर रहा है। हम इस chatgpt के इंटरफेस को भी क्यों पसंद कर रहे हैं, क्योंकि it's just like कि हम उसको कोई क्यूरी देते हैं और वो अंडरस्टैंड करता है और वो रिप्लाई करता है, और it's just the way we communicate ना, तो हम उससे लिंक कर पा रहे हैं। हमें अपने कंटेंट को भी लिंक करवाना है, ठीक है। तो इस तरह से है। और इसी तरह से करते करते दूस तीसरा सेक्शन तक हम पहुंच गए हैं, तो हम तीसरा सेक्शन अब करें हैं। Let me write. Yeah. Although आपका ये शायद बहुत ज़्यादा स्लो लग रहा हो ये सारा प्रोसीजर, मगर जब आप कंटेंट लिखने बैठते हैं तो I am really sure कि आपके पाँच घंटे कहीं नहीं जाते अगर आप एक दफ़ा एक सिटिंग में लिखते हैं अपना कंटेंट। तो कंटेंट लिखना itself is a challenge challenging work. उसके बाद एस ई ओ ऑप्टिमाइज़ करना उसको एक और थोड़ा सा काम है, ठीक है। आपने उसका टाइटल को फिक्स करना होता है, अपने उसमें थोड़े से पावर वर्ड्स ऐड करने होते हैं। अगर आपको पावर वर्ड्स का नहीं पता तो watch one of those videos, मैंने एस ई ओ के रिलेटेड एक वीडियो बनाई हुई है, you can watch that. And मुझे लगता है कि आप उसको बिल्कुल अच्छे से अंडरस्टैंड कर लेंगे उस वीडियो को देखते हुए। तो उस वीडियो में बेसिकली आपको यही बताया हुआ है कि जो पेड टूल्स होते हैं उसमें से एक ऊबर सजेस्ट है जो थोड़ा सा सस्ता टूल है, तो वो कैसे इस्तेमाल होता है। लेकिन chatgpt ने वो भी सरपास कर दिया। और मैंने जो इस वीडियो के अंदर जो आखिर में आपको एक इन्फॉर्मेशन मिलेगी कीवर्ड रिसर्च के हवाले से, वो भी बहुत ऑथेंटिक है और मोस्टली टूल्स वही चीज़ प्रोवाइड करने के, वही कंपटीशन कंपेटिटर एनालिसिस प्रोवाइड करने के अच्छे भले पैसे चार्ज करते हैं। So you can save that amount, ठीक है। प्लस आप अपना जो टाइम और एफर्ट है कीवर्ड रिसर्च से थोड़ा सा हटकर आप कंटेंट के क्वालिटी के ऊपर ध्यान दीजिएगा। देखें, जब सर्च कंटेंट, सर्च इंटेंट को चेक किया जाता है गूगल पे, तो उसका एक प्राइम मकसद होता है। उसका मकसद ये होता है कि आपको पता लगे कि वीडियोस कितनी रैंक हो रही हैं और किस तरह की वेबसाइट्स गूगल रैंक कर रहा है उस कीवर्ड पे, ठीक है। तो अगर आपको अच्छा बेटर क्वालिटी कंटेंट प्रोवाइड करना है तो उसके अंदर जो चीज़ें गूगल हाईलाइट कर रहा है ना, आपने वो सब चीज़ें उस अपने ब्लॉग में शामिल करने की कोशिश करनी है। अगर वीडियो रैंक्स होनी है तो आपको भी कोई उस तरह की इन्फॉर्मेटिव वीडियो उस तरह की बनाकर अपने ब्लॉग में अटैच करनी है। तो हर निश का डिफरेंट होगा, ठीक है। अब हम आगे मूव ऑन करते हैं। हमने ये तीन सेक्शंस कर लिए और फिलहाल कोई एक एरर भी आ गया, खैर ऐसी उसका कोई मसला नहीं है, वो आप दोबारा इसको करेंगे तो वो चल पड़ेगा। तो अब हम गूगल पे सर्च करते हैं कि जो मैंने आपको बताया कीवर्ड कीवर्ड प्लानर होता है, गूगल कीवर्ड प्लानर होता है टूल, तो उसको यूज़ करते हुए मैं आपको बताऊंगा कि आपको कीवर्ड सर्च कैसे करना है। आपने बेसिकली अपना एक कंपेटिटर को फाइंड आउट करना है अपनी निश में जो भी है, ठीक है। मेरे लिए वो नर्ड वॉलेट है, फाइनेंस का है बेसिकली, ठीक है। तो मैंने नर्ड वॉलेट को फ़िलहाल उठा लिया, ठीक है। और नर्ड वॉलेट के अंदर जो उसने कीवर्ड्स रैंक करवाए हुए अपने, ठीक है, उन कीवर्ड्स का मैं एनालिसिस यहाँ देख लूँगा और उनमें से मुझे जो लगेगा कि मुझे जिस कीवर्ड, आपको पता है कि सारे जो कीवर्ड्स होते हैं ना, जिनका भी सर्च वॉल्यूम ज़्यादा है, उनका एक और मसला भी है, उनका डिफ़िकल्ट टू रैंक भी है वो, ठीक है। तो आप अगर कोई आपको लो वॉल्यूम वाला भी कीवर्ड नज़र आ रहा है तो वो बेकार कीवर्ड नहीं है, उस पर आप जल्दी रैंक करेंगे। सो मेक श्योर के इस मिथ से बाहर रहिएगा कि हाई वॉल्यूम वाला ही चाहिए आपको, नहीं, आपको कम वॉल्यूम वाला भी चलेगा, लेकिन you have to सी कि उसका प्रोजेक्शन क्या है। अगर वो टॉप ट्रेंडिंग में रहा है लास्ट थ्री मंथ्स तो probably it is the best keyword for you right now कि आपको एक्सेलरेट कर देगा आपके ब्लॉग को, ठीक है। लेकिन हर बंदे के लिए डिफरेंट तरीके से वर्क करता है, लेकिन मोर और लेस यही कुछ होता है जो आपको बता रहा हूँ, ठीक है। तो अभी मैं आपको वही दिखा रहा हूँ कि यहाँ से नर्ड वॉलेट का मैंने वो यूआरएल उठाऊंगा, ठीक है, और उसको अपने कीवर्ड प्लानर पे डालूंगा। कीवर्ड प्लानर बेसिकली ये है कि गूगल का अपना एडवर्ट, जहाँ से एड्स रन होते हैं गूगल एड्स, अगर कोई फैमिलियर नहीं है इससे तो गूगल एड्स जो रन करते हैं हम वो इसी प्लेटफॉर्म से करते हैं, ठीक है। इसके अंदर ही उन्होंने ये टूल दिया हुआ है keyword planner, Google keyword planner. और एक और चीज़ नोट कर लीजिएगा गूगल ट्रेंड्स, ठीक है, गूगल ट्रेंड पे आप जाएंगे तो आप ट्रेंडिंग टॉपिक्स के बारे में जान सकेंगे। आपको कोई भी वहाँ पे वर्ड डालेंगे तो वो आपको बता देगा ये ट्रेंडिंग में है और कहाँ कहाँ है और इस तरह से करके। तो आप वो जो ट्रेंडिंग चीज़ें हैं वहाँ से भी पता लगा सकते हैं। फिर उसी तरह से answer the public dot com है नील पटेल का, वो भी आप चेक कर सकते हैं। उसमें भी टॉपिक्स होते हैं, उसमें भी अपने इससे रिलेटेड कोई भी कीवर्ड डालेंगे तो उसके जो क्वेश्चंस लोग पूछते हैं वो सारे आ जाते हैं, ठीक है। तो आपको ज़्यादा से ज़्यादा जब आपने रैंक गूगल पे करना है तो आपने गूगल की ही पैरामीटर्स को ज़्यादातर देखना है, वही ऑथेंटिक है आपके लिए, ठीक है। तो अभी हमने गूगल इसी में हमने सर्च किया, ठीक है, अपने कंपेटिटर का वो डोमेन डालकर, और अब हमारे पास रिजल्ट्स आएंगे। और इस रिजल्ट्स को अगर आप देखेंगे तो वो जितने कीवर्ड्स उसने यूज़ किए हुए हैं ना, उन सारे कीवर्ड्स हमारे पास आ गए हैं। सो ये बहुत ही ज़्यादा आसान हो जाता है आपके लिए कि आपका अगर कंपेटिटर उन कीवर्ड्स पे रैंक कर रहा है तो you have to create a better quality content to rank there, क्योंकि उसकी डोमेन अथॉरिटी भी होगी। There are lot of things, मतलब एसईओ रिलेटेड कि उसकी वो चीज़ें भी होंगी, लेकिन आप उसको बीट कर सकते हैं, ठीक है। आपके पास बहुत एक पावरफुल एआई टूल आ गया, ठीक है, जो आपको रैंकिंग के लिए चीज़ें बता देगा कि आपको क्या करना है। तो then it's up to you कि आप कितना एफर्ट पुट करते हैं और उसको किस तरह से मॉडिफाई करके अपने यूज़ इस्तेमाल करते हैं। देखिए यहाँ पे मैंने जो मैंने जो दो चार कीवर्ड्स यहाँ पे दो सेलेक्ट किए हैं, वो सब में लास्ट थ्री मंथ्स का जो डाटा दिया हुआ है उसमें नाइन हंड्रेड प्लस चेंज है, मतलब वो एक ट्रेंडिंग टॉपिक्स हैं, तो मैंने वो उठा लिए हैं फ़िलहाल फ़िलहाल के लिए आपको सिर्फ दिखाने के लिए। अच्छा, इसके बाद जो एक नेक्स्ट मरहला होता है वो ये होता है कि अगर आपका ब्लॉग खूबसूरत नहीं लगेगा, मतलब अट्रैक्टिव नहीं होगा, तो nobody would ever click on it, ठीक है जी। तो हमने वो क्लिक भी करवाना है, हम उसको अट्रैक्टिव भी चाहते हैं, तो फिर आपको कैनवा पे आना पड़ेगा, ठीक है। कैनवा इजी है, अगर किसी को ग्राफिक डिज़ाइन आता है तो वो तो और भी अच्छे बना लेगा, लेकिन अगर किसी को नहीं आता और वो बिगिनर है तो वो कैनवा पे जाए, वहाँ पे रेडीमेड टेम्पलेट्स हैं। तो I am going to show you how you can do that, ठीक है। हमने सिर्फ एक वो कीवर्ड जो पकड़ा है उसी कीवर्ड से बेसिक मैं आपको पहले फीचर्ड इमेज बनाना सिखा देता हूँ, उसी तरह से आप बाकी पोस्ट भी डिज़ाइन कर लेंगे। It's really simple, it's not very complicated at all, ठीक है। तो अब मैं वो बनाने लगा हूँ। ये मैंने पहले से एक बनाया हुआ थे डिज़ाइन, तो मैं उसकी एक कॉपी जनरेट करके तो उसके ऊपर काम करता हूँ अभी।
क्योंकि हमारा जो ब्लॉग है उसके अंदर डॉक्टर एक मतलब हम चाहते हैं कि एक डॉक्टर की जैसे पोस्ट होती है उस तरह का कोई डिज़ाइन बनाएं, तो वो मैं किस तरह से ऐड करके दिखा रहा हूँ आपको। वेरी क्विकली बन, बहुत आसानी से बहुत जल्दी बन जाएगा। अब मैं वो कॉपी कर लेता हूँ, वो जो आ, मैंने वहाँ से कीवर्ड अपना कीवर्ड डाला था, ठीक है। अच्छा, फीचर्ड इमेज का अट्रैक्टिव होना ज़्यादा इंपॉर्टेंट है रादर देन उसमें टाइटल वगैरह लगाना। लेकिन टाइटल मैं लगाता रहा हूँ पिछली अपनी सारी पोस्ट में, तो मैं उसको कंटिन्यू कर रहा हूँ। आपका जो दिल करे आप वो करें, आप क्रिएटिव बनाएं इसको जितना हो सकता है, ठीक है। मैं शॉर्टेस्ट पॉसिबल टाइम में ज़रा इसको थोड़ा सा छोटा कर लेता हूँ फ़ॉन्ट को, ठीक है। और फ़ॉन्ट का जो फ़ॉन्ट का टाइप है वो भी चेंज कर सकते हैं आप, लेकिन नॉर्मली ना कीजिएगा क्योंकि इसमें ग्राफिक डिज़ाइन प्रिंसिपल ऐड होते हैं। बेसिकली ये होता है कि आपका जो हेडलाइन होती है ना, वो उसका जो होता है उसके बाद जो सब हेडलाइन होती है उसका हाफ होना चाहिए वो फॉन्ट साइज़, ठीक है, तो वो अच्छा लगेगा। ये बहुत सारे बहुत सारे उसमें हैं कि कलर क्या होना चाहिए, कलर कौन सा पॉप करता है कौन से बैकग्राउंड पे, तो well with the passage of time वो भी आप सीख जाएंगे, लेकिन you can start with the templates. और आप अपना एक ब्रांड का लोगो जो है वो बड़ा अच्छा लगता है, uh, आपकी पोस्ट अगर आपने डिज़ाइन किया और उसके ऊपर आपने अपना एक लोगो लगा दिया तो वो एक बड़ा सिग्निफिकेंट लगता है। इस वक्त मैं एक एलिमेंट लगाना चाह रहा हूँ लोन के हवाले से कि it should look like a loan. Loan क्या होता है, मतलब लोन का रिप्रेजेंट कर रहा हो, तो this image I think is representing loan properly, तो इसलिए ये लगा दिया, ठीक है। आपके पास बहुत सारे ऑप्शंस हैं यहाँ पे लगाने के लिए, तो आपका टाइम लगेगा लेकिन you will be able to do all this things. तो ये मुश्किल नहीं है, ये आसान है, बस आप रेगुलर बेसिस पे अपना कंटेंट लगाएं और आप ये क्लाइंट को सर्विसेज देना चाह रहे हैं क्लाइंट को दें, और हर सर्विस के लिए वो आपको पे करेगा, राइटिंग के लिए भी पे कर देगा, ग्राफिक के लिए भी पे कर देगा। बस आपको उसे कन्विंस करना है कि you are the best in this जो भी आप कर रहे हैं, ठीक है।
सब्सक्राइब कर देना। वीडियो अच्छी लगी शेयर कर देना।